हेलो गाइस, तो जी आज हम बनाएंगे घर पे mutton yakhni pulao की रेसिपी। एक बार देखो तो जरा आप, ऐसे बढ़िया से रेशमी रेशमी से सॉफ्टी सॉफ्टी से पीसेस है हमारे mutton yakhni pulao के। और अगर आप पीसेस को भी हटा दो तो ये चावल को देखो बढ़िया से चमचमा रहे हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। तो आप इसे एक बार घर पे ट्राई ज़रूर करना। Mutton yakhni pulao बनाने के लिए सबसे पहले हमें प्रेशर कुकर के अंदर दो से तीन चम्मच Oil ऐड कर देना है। उसी के साथ मैंने दो तेज़ पत्ता ऐड कर दिए जो कि बहुत तेज चलते हैं। उसी के साथ मैंने दो काली वाली इलायची और एक दालचीनी ऐड कर दी। अब उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे दो मीडियम साइज की प्याज, इनको मैंने स्लाइस कर दिया है और इन्हें बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन कर दिया है। अब उसके बाद हम यहाँ पे डायरेक्ट हमारा mutton ऐड कर देंगे। तो mutton जो है मैंने लिया है यहाँ पे आधा किलो, बढ़िया तरीके से धो दिया है और उसी के साथ में एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया। अब इसकी भुनाई हमें कम से कम करनी है दस मिनट तक। ये वाली जो स्टेप है मैंने आपको बताई कि भाई साहब दस मिनट तक जो हम भुनाई करेंगे, इससे जो हम लोग का mutton का फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा आएगा। और जैसे कि आप अभी देख रहे हो कि भाई mutton के पीसेस बढ़िया से सफ़ेद सफ़ेद से हैं, तो मैंने दस मिनट की रोस्टिंग के बाद आप ये देखो मैंने जो mutton के पीसेस हैं उनका कलर ही चेंज कर दिया। बहुत ही अच्छी तरीके से भुनाई करिए। अब उसके बाद हम लोग की yakhni बनाने के लिए mutton pulao की, तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच दही ऐड कर दिया। अब ये दही को पहले बढ़िया तरीके से मैंने फेंट लिया था। अब दही ऐड करने के बाद आपको mutton को दही के साथ पाँच मिनट और भूनना है। इससे होगा ये कि हम लोग की जो yakhni बनेगी mutton pulao की, यानी कि जो mutton yakhni pulao की जो yakhni होती है, ग्रेवी होती है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से बनेगी। और ये देखो आप, mutton जो है बढ़िया तरीके से दही और मसालों के साथ बिल्कुल भुन चुका है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, पानी ऐड कर देते हैं। अब यहाँ पे पानी हमें उतना ही लेना है जितना हमें चावल को पकाने के लिए चाहिए। तो मैंने चावल जो था वो एक कप लिया था, उसे भिगो के रख दिया और यहाँ पे मैंने दो कप पानी ऐड कर दिया, यानी कि एक कप चावल और दो कप। इसे बढ़िया तरीके से हमें मिक्स कर देना है। चावल को अभी ऐड नहीं करेंगे हम, बस एक चम्मच आप नमक ऐड कर दो और उसी के साथ में एक चम्मच Kasuri Methi और थोड़ी सी स्पाइसीनेस के लिए आप आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दो। इन सभी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स करना है। हम लोग की mutton yakhni pulao बनाने में सबसे ज़रूरी स्टेप ये है कि पहले mutton को गला लेना है। तो उसके लिए हम इसको प्रेशर कुक करेंगे। अब प्रेशर कुक करेंगे दो विसल्स हाई फ्लेम पे। इस चीज़ को आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। दो विसल हाई फ्लेम पे और धीमी आंच पे कम से कम पंद्रह मिनट तक। और अगर आपका प्रेशर कुकर धोखेबाज हो, सीटी वीटी नहीं लेता हो, तो आप इसको दस मिनट हाई फ्लेम पे पकाइएगा और पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे पकाइएगा। इससे आपका mutton जो है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। और प्रेशर कुकर जैसी ठंडा हो उसके बाद आप खोल के देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि हम लोग का जो mutton yakhni pulao है उसकी जो yakhni है वो बहुत ही अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। अब हमें करना यह है, इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर देना है और इसको ना ऐसे हिलाना है, जैसे मैंने अभी हिला के दिखा रहा हूँ ना। हाँ, इससे क्या होगा कि जितने भी mutton के पीसेस है वो नीचे बैठ जाएंगे।
और उसके बाद आप ऐड कर देना चावल को। अब मैंने एक कप चावल को भिगो के रखा था तो उसका पेट फूल गया तो वो दो कप हो गए। अब मैंने यहाँ पे जितने भी चावल थे उन्हें जो है अच्छी तरीके से ग्रेवी के साथ मिला दिया। और अगर चावलों की बात करें तो मैंने यहाँ पे बासमती चावल इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो सेला चावल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस का इस्तेमाल किया है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसी के साथ मैंने थोड़ी फ्राई करी हुई प्याज ऐड कर दी, थोड़ा सा हरा हरा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया और इसको बढ़िया तरीके से अब हम प्रेशर कुक करेंगे। अब mutton yakhni pulao की yakhni तो बन गई, अब यहाँ पे बस हमें चावल को सही से पकाना है। तो उसके लिए दस मिनट हाई फ्लेम पे पकाइएगा और पांच मिनट लो फ्लेम पे पकाइएगा, यानी कि दो विसल्स हाई फ्लेम पे और एक विसल लो फ्लेम पे। और उसके बाद प्रेशर कुकर को अच्छी तरीके से हमें ठंडा होने देना है। जैसे ही आपका प्रेशर कुकर ठंडा होगा उसके बाद आपको खोल के यहाँ पे घर का बना हुआ ताज़ा ताज़ा गरम मसाला ऐड कर देना है। अगर आप मार्केट वाला गरम मसाला ऐड कर रहे हो ना तो उसका कोई मतलब नहीं है, ये घर का बना हुआ आप ऐड करोगे मज़ा आ जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पे आपका जो mutton yakhni pulao है वो बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। एक बार इसके पीसेस को देखो आप, सच में दिल खुश हो जाता है ऐसा mutton yakhni pulao देख के। पीसेस इतने ज़्यादा सॉफ्ट है, चावल जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पके हुए हैं। तो अगर आपको ये mutton yakhni pulao की रेसिपी अच्छी लगी हो तो chef aman bisaria चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और अगर आप mutton भुना बनाना चाहते हैं तो ये वाली रेसिपी को आप जरूर देखिएगा।